तो हेलो बच्चों, और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अध्यारोपण का सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। अभी तक आप लोगों ने पढ़ा सबसे पहले आवेश का क्वांटमीकरण, आवेश_संरक्षण_का_सिद्धांत, कुलाम का नियम, कुलाम के नियम की सीमाएं, कुलाम के नियम का वेक्टर निरूपण। ये टॉपिक यहाँ तक अभी तक हम लोगों ने पढ़ा। हम लोगों ने ये भी पढ़ा गुरुत्वाकर्षण बल और विद्युत बल की तुलना भी किया, हमने दोनों में सिमिलरिटी और डिफरेंस भी देखा। अभी तक हमने इन सारे लेक्चर को कंप्लीट किया है। आज का हमारा टॉपिक है प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन का, और इस लेक्चर से हम लोग बहुत सारे आज Numerical भी करेंगे। Polygon टाइप का Numerical जिसमें ट्रायंगल टाइप का Numerical आता है, रेक्टेंगल, स्क्वायर, कि रेक्टेंगल पे अगर थ्री चार्ज रखे हुए हैं और किसी एक चार्ज पे हमको टोटल फोर्स बताना है, दो बाकी दो चार्जों के द्वारा लगने वाले फोर्स की गणना करना है, ये सब टाइप का हम लोग Numerical पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग पहले समझते हैं कि प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन क्या होता है। देखिए, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन का मतलब ये हुआ कि इसका यूज तब किया जाता है जब कहीं किसी सिस्टम में दो से अधिक चार्ज उपस्थित हो। जैसे अगर दो चार्ज हो, यहाँ पे अगर एक चार्ज दे दें हम Q1, दूसरा चार्ज हम लोग दे दें Q2, और इन दोनों चार्जों के बीच का जो डिस्टेंस है वो हम लोग मान लें अगर R, तो इन दोनों चार्जों पर लगने वाला जो फोर्स होगा वो हो जाएगा F is equal to K into Q one Q two बटा आर स्क्वायर। यहाँ तक हमने, हमने अभी तक पढ़ा था, लेकिन अभी हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो अगर दो से अधिक चार्ज दे दे, जैसे एक यह चार्ज यहाँ पे Q1, दूसरा Q2, एक और चार्ज यहाँ पे ले लेते हैं हम लोग Q3, एक और चार्ज लेते हैं यहाँ पे Q4, और आपसे ये हम पूछ रहे हैं कि Q4 पे लगने वाला जो फोर्स होगा वो क्या होगा, कौन से चार्ज पे, Q4 पे लगने वाला जो फोर्स होगा, फोर्स यानी F फोर्स हमको निकालना है, कौन से चार्ज पे लगने वाला, Q4 charge पे। तो देखो प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन होता क्या है, यदि दो से अधिक चार्ज किसी सिस्टम में उपस्थित है तो किसी एक चार्ज पे लगने वाला जो फोर्स है अलग-अलग आवेशों के द्वारा, देखिए यहाँ पे पहला आवेश Q1 है, चुप हो, पहला आवेश Q1, दूसरा यहाँ पे Q2 और दूसरा है Q3। तो यहाँ पे देखो अगर इस सबका डिस्टेंस ले ले, जैसे यहाँ से डिस्टेंस इसका R1, यहाँ से डिस्टेंस R2 और यहाँ से डिस्टेंस इसका R3 ले लेते हैं, तो हमको पता है कि यहाँ पे जो ये लगने वाला फोर्स होगा Q1 के द्वारा Q4 पर, Q4 पे लगने वाला जो फोर्स होगा यानी Q, Q4 पर लगने वाला फोर्स Q1 के द्वारा किसके बराबर होगा, तो K Q1 Q2 upon R1 का स्क्वायर। सबको पता है Q1, दूसरा चार्ज क्या है यहाँ पे Q4, तो Q2 के जगह पे Q4 लिख लेते हैं। ये पहला फोर्स होगा, ठीक है ना, Q4 पे लगने वाला, किसके कारण, फर्स्ट चार्ज के कारण, ठीक है।
दूसरा यहाँ पे है Q3 के कारण जो फोर्स लगेगा यहाँ पे Q4 पे, देखो ये दोनों प्लस चार्ज है, ये सारा प्लस चार्ज है, ये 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 ये, समझ रहे हो ना। तो ये चार्ज क्या करेगा, इसको ऐसे प्रतिकर्षित करेगा, ये भी इसको प्रतिकर्षित करेगा और ये भी इसको प्रतिकर्षित करेगा। Q1 के द्वारा जो इस पे फोर्स लग रहा है उसका नाम दे देना हम लोग F1, Q2 के द्वारा जो फोर्स लग रहा है इसका नाम देते हैं F2 और Q3, F2 सॉरी यहाँ पे होगा F2, और Q3 के द्वारा इस चार्ज पे जो लगने वाला फोर्स है इसका नाम देते हैं हम लोग F3। तो इसलिए यहाँ पे जो हमारा क्यू फोर वन मतलब Q4 पे लगने वाला फोर्स किसके द्वारा, वन के द्वारा, जो कि हमारा इसके बराबर होगा। सेम वही चीज निकालें अगर फोर एफ फोर लगने वाला फोर्स क्यू फोर पे लगने वाला फोर्स किसके कारण, क्यू थ्री, क्यू थ्री के कारण, तो क्या हो जाएगा कि क्यू थ्री दूसरा चार्ज है क्यू फोर बटा आर टू का स्क्वायर। तीसरा जो फोर्स होगा एफ फोर किसके द्वारा, क्यू टू के द्वारा लगने वाला, वो क्या होगा कि पहला चार्ज यहाँ पे क्या है क्यू टू, दूसरा चार्ज क्यू फोर और बटा में आर का स्क्वायर, मतलब डिस्टेंस कितना है आर थ्री का स्क्वायर। इस प्रकार से जो नेट फोर्स हमारा होगा, नेट फोर्स होगा वो इन बाकी फोर्स को जोड़ देंगे जिसका नाम M F one, F two और प्लस में एफ थ्री, ये हमारा नेट फोर्स निकल जाएगा। यही है बच्चों वाला टॉपिक है, ज़्यादा कोई डिफिकल्ट टॉपिक है नहीं। एक बार और समझिए ध्यानपूर्वक, यहाँ पे अलग अलग चार्ज है Q one, Q two, Q three, ठीक है, Q one, Q two, Q three, एक चार्ज यहाँ पे है क्यू फोर। हम आपसे ये पूछ रहे हैं कि क्यू फोर पे लगने वाला फोर्स क्या होगा, तो ये दोनों प्लस चार्ज हैं तो ये दोनों एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेगा। चूंकि हमको पता है या नहीं पता है तो जान लीजिए, अगर प्लस प्लस चार्ज हो तो वो दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, प्रतिकर्षित करेंगे, और यदि प्लस माइनस चार्ज होता हो तब वो आकर्षित करते हैं, ठीक है ना। तो ये प्लस प्लस चार्ज है तो प्रतिकर्षित करेगा, यानी कि इसका फोर्स बाहर की तरफ ऐसे होगा। इस फोर्स का नाम क्या दे दिए हम, एफ वन। क्यू थ्री भी एक फोर्स लगा है क्यू फोर पे, उसका फोर्स क्या नाम दे दिए हैं, एफ थ्री, और इधर एक फोर्स लग रहा है जिसका नाम दे दिए हम एफ टू, ठीक है। तो किसी एक चार्ज पे लगने वाला बल बाकी आवेशों के द्वारा जो लगने वाला फोर्स होता है इन सब के योगफल के बराबर होता है। यही एक अध्यारोपण का सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। कोई दिक्कत इसमें? यानी किसी एक चार्ज पे लगने वाला जो टोटल नेट फोर्स होगा वो इस पर बाकी अन्य चार्जों के द्वारा जो फोर्स लग रहा है, जैसे इसके द्वारा फोर्स लग रहा है एफ वन तो एफ वन, इसके द्वारा लग रहा है एफ टू तो एफ टू, और इसके द्वारा लग रहा है एफ थ्री तो एफ थ्री, इन सब के योगफल के बराबर होगा। यही है प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन। कोई दिक्कत नहीं, नोट कीजिए। इस पे एक छोटा सा Numerical करते हैं हम लोग।
चलिए इसको इरेज करते हैं हम लोग, ठीक है, और छोटा सा इस पे हम लोग एक Numerical करेंगे, एकदम बच्चों वाला Numerical, ध्यान से समझिए। बोर्ड लेवल का टॉपिक है ये, बोर्ड में इस टाइप का सवाल आता है एग्जाम में। जैसे एक ट्रायंगल बना दे रहे हैं हम लोग, ठीक है, यहाँ पे Polygon टाइप का Numerical इस पे बहुत ज़्यादा बनता है। किस टाइप का? Polygon type numerical, polygon type numerical, ठीक है। चलिए एक Numerical लेते हैं हम लोग। यहाँ पे एक ट्रायंगल बना देते हैं, ठीक है। इस ट्रायंगल का वर्टेक्स का नाम दे दे रहे हैं ए बी सी, और इसके जो शीर्ष पे हम लोग तीन चार्ज ले लेते हैं। इस पे प्लस क्यू चार्ज, ठीक है ना, इस पे भी प्लस क्यू चार्ज और इस पे भी प्लस क्यू चार्ज। कौन सा चार्ज हो गया? प्लस क्यू चार्ज। कोई दिक्कत? हम आपसे ये पूछ रहे हैं कि इस पॉइंट सी पॉइंट पे जो चार्ज रखा गया है उस पे लगने वाला फोर्स क्या होगा, इसके द्वारा और इसके द्वारा। सेम चार्ज है, तीनों पे सेम चार्ज है, plus Q plus Q plus Q. और हम आपसे क्या पूछ रहे हैं कि सी पॉइंट पे यानी सी बिंदु पर कुल विद्युत बल की गणना करें, कुल विद्युत बल की गणना करें। हमको पता है कि यहाँ पे दो से अधिक चार्ज हैं, किसका यूज करेंगे? Principle of superposition. चलिए ध्यान से, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन होता है क्या है? सबसे पहले हम ये समझेंगे कि ये जो बी वाला चार्ज है, बी पे जो चार्ज है वो इस पे क्या फोर्स लगाने वाला है। सेम चार्ज है तो प्रतिकर्षण बल है ना जी, यहाँ भी प्लस चार्ज है, यहाँ भी प्लस चार्ज है, प्रतिकर्षण बल, और इस बल का नाम होगा एफ सी। सी पे लगने वाला फोर्स किसके द्वारा? बी के द्वारा, ठीक है। ये भी प्लस चार्ज है, ये भी इसको प्रतिकर्षित करेगा, ठीक है ना, ऐसे, और इसका भी नाम दे देंगे हम एफ सी। किसके द्वारा फोर्स लग रहा है ये? ए के द्वारा। तो हमको पता है कि यहाँ पे अगर वो फोर्स निकाले हम एफ सी बी, तो वो किसके बराबर होगा? के क्यू इंटू क्यू बटा डिस्टेंस क्या ले लेते हैं इसका, आर स्क्वायर. क्या ले लेते हैं डिस्टेंस आर, क्योंकि एक समबाहु त्रिभुज मान लेते हैं, सबका डिस्टेंस आर, तो ये हो जाएगा आर का स्क्वायर। क्योंकि चार्ज सेम था, दोनों का वैल्यू बराबर था, तो क्यू में क्यू से गुणा हो जाएगा, क्या हो जाएगा क्यू स्क्वायर बटा में आर स्क्वायर। ये निकला वाला फोर्स भाई समझो। दूसरा फोर्स यहाँ पे जो है एफ सी ए, वो भी वही चीज होगा, के पहला चार्ज क्यू, फिर दूसरा चार्ज क्यू, और बटा में इन दोनों के बीच का डिस्टेंस आर का स्क्वायर, फिर क्यू में क्यू से गुणा हो गया क्यू स्क्वायर बटा आर स्क्वायर। हम देख रहे हैं ये दोनों फोर्स आपस में बराबर है। इन दोनों फोर्स को किस कुछ देर के लिए हम लोग क्या मान लेते हैं, एफ मान लेते हैं। तो आपको पता है कि जब दो वेक्टर हो, है ना, यहाँ पे एक का डायरेक्शन इधर, दूसरे का डायरेक्शन इधर, और अभी बताएँ कि ये समबाहु त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो इसके तीनों साइड आपस में इक्वल होंगे और उसके साथ साथ तीनों एंगल भी आपस में इक्वल होंगे। आपको पता है ये चीज़। तो जब ये 60 डिग्री का होगा तो ये भी कितना 60 डिग्री है ना। तो अगर इसका हम अलग फिगर समझे तो हम समझ रहे हैं कि एक फोर्स हमारा लग रहा है ऐसे और एक फोर्स लग रहा है इसके। इस फोर्स का नाम हम क्या दे दिए हैं, एफ सी बी, और दूसरे फोर्स का नाम दिए हैं एफ सी ए। इन दोनों के बीच का एंगल 60 डिग्री और इन दोनों का वैल्यू आपस में बराबर। तो टोटल जो रिजल्टेंट होगा इसका वो कहाँ से होके जाएगा, इसके सेंटर से। समझ रहे हो? यानी इसका अगर रिजल्टेंट हम निकालें एफ का, नेट फोर्स जिसको रिजल्टेंट कह रहे हैं, वो किसके कहाँ से होके जाएगा, इसके सेंटर से। ठीक है ना। वेक्टर का टॉपिक है ये। वेक्टर में आप लोग पढ़े होंगे कि जब दो वेक्टर आपस में एकदम इक्वल हो तो उनका रिजल्टेंट हमेशा उसके बीच से होके जाता है। और उसका फॉर्मूला क्या होता है, तो एफ इज इक्वल टू होता है अंडर रूट एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का square plus two F one into F two into में कॉस थीटा, इंटू में कॉस थीटा। ठीक है ना। तो यहाँ पे नेट फोर्स हम निकाल रहे हैं सी पॉइंट पे, क्या होगा, under root, under root F one का स्क्वायर। ठीक है, तो एफ वन के जगह हम क्या ले रहे हैं, एफ ले रहे हैं, क्योंकि दोनों फोर्स आपस में इक्वल है, ये भी एफ है और ये भी एफ है, तो वन नहीं लिख रहे हैं हम, केवल क्या लिख दे रहे हैं इसको, एफ। एफ का स्क्वायर प्लस एफ टू के जगह पे भी एफ का square plus two into F one F two के जगह लिख रहे हैं हम एफ इंटू एफ, दोनों को गुणा करेंगे तो एफ का स्क्वायर इंटू में कॉस थीटा, थीटा कितने डिग्री है बाबू, सिक्सटी डिग्री, तो यहाँ पे लिख देंगे सिक्सटी। समझ में आ रहा है इतना? चलिए under root F square F square जुड़ जाएगा, क्या हो जाएगा, टू एफ का स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा two F square cos theta का वैल्यू, कॉस साठ का मान वन बाई टू, क्या होता है वन बाई टू, ये टू से टू कैंसिल, अंदर क्या बचा टू एफ का स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या बचा एफ का स्क्वायर, ये टू एफ और एक और एफ दोनों जुड़ जाएगा तो क्या हो जाएगा थ्री एफ का स्क्वायर, चूंकि एफ जो है स्क्वायर में है तो बाहर निकल जाएगा, यानी F under root three resultant, total resultant हमारा निकल गया क्या, एफ अंडर रूट थ्री। और ये जो एफ था वो किसके बराबर था, आप देख सकते हैं के क्यू का स्क्वायर बटा आर स्क्वायर इंटू में अंडर रूट थ्री, ये हमारा आंसर हो जाएगा।
है कि नहीं बच्चों वाला टॉपिक? चलिए इसको नोट कीजिए, फिर एक और टाइप का हम लोग Numerical करते हैं, ठीक है। आज के लेक्चर में केवल हम लोग Numerical ही करेंगे, ठीक है। और जो भी अगर आपको डाउट हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और इस लेक्चर का आपको नोट्स चाहिए पीडीएफ के रूप में, जो डिस्क्रिप्शन में जो आपका व्हाट्सअप का ग्रुप लिंक जुड़ा हुआ है उस लिंक पे क्लिक कीजिए और व्हाट्सअप ग्रुप से ज्वाइन कीजिए। मैसेज करने के बाद आपको टोटल नोट्स प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो चलिए इसको इरेज करते हैं, आगे बढ़ते हैं हम लोग दूसरे टाइप के Numerical पे। ये हो गया ट्रायंगल टाइप का Numerical, ठीक है ना। अगर ट्रायंगल बना के ऐसे Numerical दे दें और बोले कि आप किसी एक पॉइंट पे जो चार्ज रखा हुआ है उस पे टोटल फोर्स निकालो, है ना, तो फोर्स हम इस फॉर्मूले से आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। दूसरा हम ले लेते हैं Numerical, एक रेक्टेंगल बना के, है ना, या स्क्वायर बना लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक स्क्वायर बना लेते हैं, चलिए यहाँ पे एक स्क्वायर बना दिए, वर्टेक्स का नाम ए बी सी डी, सब पे कौन सा चार्ज है, plus Q plus Q plus Q plus Q charge, ठीक है। स्क्वायर है तो इसकी एक साइड ले लेते हैं ए, तो सारा हो जाएगा ये भी ए, ये भी ए और ये भी ए, ठीक है। समझ में आ रहा है ना। चलो हमसे ही पूछ रहे हैं, फिर वही सवाल ले लेते हैं। सी पॉइंट पे मान लेते हैं, इसी पॉइंट पे जो लगने वाला फोर्स होगा वो क्या होगा, इन तीनों चार्ज के कारण। ये तीनों चार्ज इस पे एक फोर्स लगाएँगे, क्योंकि ये दोनों प्लस सब प्लस प्लस चार्ज है ना, तो कौन सा बल लगेगा, प्रतिकर्षण बल। ये भी इसको प्रतिकर्षित करेगा इस डायरेक्शन में, जिसको हम दे दे रहे हैं क्या, एफ सी किसके द्वारा लग रहा है, डी के द्वारा, तो डी है कि नहीं। एक फोर्स ये भी लगाएगा इस दिशा में, ये भी एक फोर्स होगा एफ सी किसके द्वारा, बी के द्वारा। चलो इसको अभी थोड़ी देर के लिए रोक लेते हैं, क्योंकि दो ही रिजल्टेंट, दो अगर वेक्टर हो और उनके बीच का रिजल्टेंट निकालना हो तो ऐसे बीच से होके जाता है ना रिजल्टेंट। तो पहले इन दोनों का रिजल्टेंट निकालते हैं और तब बाकी तीसरे का बाद में देखते हैं उसको कैसे क्या करेंगे, ठीक है ना। चलो हमको क्या बताना है, सी बिंदु पर स्थित आवेश पर कुल विद्युत बल बताएँ। क्या बताना है, कुल विद्युत बल बताएँ। चलो एकदम बच्चों वाला सवाल ध्यान से समझिए। ये एक रेक्टेंगल बना दिया है, सॉरी स्क्वायर है, स्क्वायर का साइड सब में है, सब सबके शीर्ष पे रख दिया गया है प्लस क्यू चार्ज, और इस सी पॉइंट पे जो चार्ज रखा हुआ है इस पॉइंट पे चार्ज पे जो अन्य ये सब आवेशों के कारण लगने वाला बल है वो हमको निकालना है।
चलिए क्या करते हैं, सबसे पहले अभी आपको बता दिए F C D, F C D लगने वाला जो फोर्स होगा तो हमको पता है किसके बराबर होगा, के क्यू क्यू बटा में ए का स्क्वायर, क्योंकि ए डिस्टेंस लिए हैं हम। अब पहला चार्ज यहाँ पे क्यू, दूसरा चार्ज भी क्यू, क्यू में क्यू से गुणा हो जाएगा क्यू का स्क्वायर बटा ए स्क्वायर, यानी ये वाला चार्ज इस चार्ज पे टोटल फोर्स जो लगाएगा वो इसके इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अब निकालते हैं ये बी के द्वारा जो फोर्स लग रहा है वो चीज एफ सी बी, वो भी के इंटू क्यू, कौन सा चार्ज क्यू रखा हुआ है ना यहाँ पे, तो क्यू फिर इंटू में क्यू बटा ए का स्क्वायर, फिर क्यू में क्यू से गुणा हुआ बटा ए स्क्वायर। कुछ देर के लिए इसको भी क्या ले लेंगे एफ, चूंकि दोनों आपस में बराबर है। हमको पता है कि इसका रिजल्टेंट कहाँ से होके जाएगा, ऐसे एकदम सेंटर से, अभी बताएं आपको। तो हमको इसका रिजल्टेंट निकालना है, इन दोनों रिज-, इन दोनों का रिजल्टेंट किसके किसके द्वारा, बी और डी के द्वारा, किसके किसके, बी और डी के द्वारा लगाया गया फोर्स यानी बल। तो वो किसके इक्वल होगा बाबू, अभी बताएं आपको, under root under root F का स्क्वायर फिर प्लस एफ का स्क्वायर प्लस में टू एफ का स्क्वायर इंटू में कॉस थीटा, थीटा के जगह पे 90 डिग्री, क्योंकि स्क्वायर का एंगल कितने डिग्री का होता है, 90 डिग्री का होता है ना जी, तो भी 90 डिग्री। चलो एफ स्क्वायर और एफ स्क्वायर दोनों को जोड़ देंगे, क्या हो जाएगा, टू एफ का स्क्वायर, ये टू एफ स्क्वायर है ये है पहले से, और कॉस 90 का मान होता है क्या, जीरो, तो जब जीरो से गुणा होगा तो ये जीरो हो गया टोटल। यहाँ पे क्या बच गया, अंडर रूट टू एफ का स्क्वायर, एफ स्क्वायर में है बाहर निकल जाएगा, बच जाएगा एफ अंडर रूट दो, और ये जो एफ था ये चलो इतना फोर्स हमारा निकल गया, ये रिजल्टेंट निकल गया, ठीक है ना, किसके किसके द्वारा, इस चार्ज के कारण लगने वाला फोर्स और इस चार्ज के कारण लगने वाला फोर्स, दोनों फोर्स का जो रिजल्टेंट है वो हमारा निकल गया एफ अंडर रूट दो। कोई दिक्कत? एक चार्ज हम यहाँ पे इसको छोड़ दिए थे, बोले थे इसको बाद में निकालते हैं, है ना। जो चार्ज कहाँ पे स्थित है, ए पॉइंट पे। तो आप बताओ कि यहाँ पे अगर फोर्स हम निकालें, ये देखो, तो ये इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा। अरे जिस डायरेक्शन में इन सब का रिजल्टेंट था उसी डायरेक्शन में ये भी फोर्स होगा, जिसका होगा नाम एफ सी ए।
होगा ना, ये रिजल्टेंट, क्योंकि ये इसको प्रतिकर्षित करेगा, है ना। तो यहाँ पे क्यू चार्ज, यहाँ पे भी क्यू चार्ज प्रतिकर्षित करेगा, तो उस डायरेक्शन, उस फोर्स का भी डायरेक्शन जो होगा वो यही होगा, और जो इन दोनों फोर्स का जो रिजल्टेंट था वो भी यही था। तो टोटल जो नेट फोर्स होगा ऑन सी चार्ज पे, total net force C charge पे। अब यहाँ पे सुपर पोजिशन वाला बात ध्यान कीजिए। सुपर पोजिशन में बताए थे कि किसी एक पॉइंट पे लगने वाला जो कुल बल होता है वो बाकी आवेशों के कारण लगने वाले बल के योगफल के बराबर होता है। तो इन दोनों आवेशों के कारण कितना बल लग रहा है इस पे वो तो हम निकाल लिए ना, एफ अंडर रूट दो। अब बाकी एक बचा है अब कौन, क्यू। ए पॉइंट पे जो चार्ज है क्यू के द्वारा इस पे जो फोर्स लग रहा है वो, वो निकाल लेंगे और उसको और इसको ला के जोड़ देंगे, नेट फोर्स निकल जाएगा, है कि नहीं। चलो निकालते हैं नेट फोर्स। नेट फोर्स निकालने से पहले हम निकाल लेते हैं कि इस ए चार्ज पे जो बैठा हुआ है, ए पॉइंट पे जो चार्ज, उसके कारण कितना फोर्स लग रहा है। के क्यू क्यू बटा में ए स्क्वायर यहाँ नहीं होगा। आप सोचे होंगे ए स्क्वायर क्या होगा, है ना। तो इसके लिए क्या करेंगे हम, डायगोनल निकालेंगे। किसका, स्क्वायर का। स्क्वायर का डायगोनल होता है ए अंडर रूट दो। तो ये जो डिस्टेंस होगा वो क्या हो जाएगा, ए अंडर रूट दो का स्क्वायर, और स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा के क्यू स्क्वायर बटा, और ए रूट दो का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू ए स्क्वायर। ठीक है, अब क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे तब नेट फोर्स हमारा निकल जाएगा। एक फोर्स हमारा था एफ अंडर रूट दो और दूसरा था यहाँ पे के क्यू स्क्वायर बटा टू ए का स्क्वायर, यही था ना। चलो ये जो एफ था यहाँ पे देखो एफ लिए हैं, ये किसके बराबर है, के क्यू का स्क्वायर और बटा में ए स्क्वायर प्लस में ये किसके बराबर है, के क्यू स्क्वायर बटा टू ए। दोनों में से क्या कॉमन हो सकता है बोलो, के क्यू स्क्वायर बटा ए स्क्वायर, ये कॉमन हो सकता है। कुछ गलत नहीं ना हो रहा है? हाँ गलत हो रहा है, ये रूट दो भी तो है इसमें। अरे एफ का वैल्यू ये ला के रख दिया तो एफ के साथ ये नहीं है, तो इसको भी लिखना पड़ेगा यहाँ पे एफ अंडर रूट दो प्लस, ये कॉमन कर लेते हैं यहाँ पे के क्यू स्क्वायर बटा ए स्क्वायर बाहर निकालते हैं, क्योंकि इसमें भी है इसमें भी है। तो जब निकाल देंगे तो यहाँ बचेगा अंडर रूट दो और यहाँ बचेगा एक बटा दो। ये हमारा हो जाएगा नेट फोर्स। सी पॉइंट पे जो चार्ज है उस पे लगने वाला नेट फोर्स, इस चार्ज के कारण, इस चार्ज के कारण, इस चार्ज के कारण। समझ में आ रहा है ना? चलिए इसको नोट कीजिए।
इरेज करते हैं इसको। तो ये आता है इस टाइप का पॉलीगन टाइप का Numerical, यही आता है कि भाई दो तीन चार्ज दे देगा और उसमें से पूछेगा कि एक चार्ज पे लगने वाला टोटल फोर्स क्या है, उसको आप निकालिए। तो ऐसे निकाला जाता है, इसमें तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए हमारे ख्याल से। एक टाइप देखिए Numerical आता है, सेंटर पे पूछता है कि टोटल फोर्स क्या होगा। जैसे होगा ये सवाल यही रहेगा, देखिए ऐसे सवाल सेम रहेगा, ध्यान दीजिए। यहाँ पे भी प्लस क्यू चार्ज, यहाँ भी प्लस क्यू, यहाँ भी प्लस क्यू और यहाँ भी प्लस क्यू, ठीक है। लेकिन सेंटर पे चार्ज दे देगा। पहले हम लोग क्या निकाल रहे थे कि भाई अगर कोई इस वर्टेक्स है, जैसे सी पॉइंट पे लगने वाला जो चार्ज है, इस चार्ज पे लगने वाला फोर्स निकाल रहे थे, है ना। अब कहाँ दे देगा, सेंटर पे। और क्या कहेगा, पूछेगा ये कि इस सेंटर पे जो चार्ज रखा हुआ है उस पे इन बाकी चार्जों के कारण लगने वाले फोर्स का वैल्यू निकालिए। तो उसका वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं है, नेट फोर्स क्या हो जाएगा बाबू, जीरो। बच्चों वाला सवाल, जीरो कैसे, देखिए यहाँ पे कौन सा चार्ज है, प्लस क्यू, यहाँ पे भी कौन सा चार्ज, प्लस क्यू। क्या करेगा इसको, ये प्रतिकर्षित करेगा ना, अरे इसको ऐसे है कि नहीं, ये भी प्लस क्यू चार्ज इसको क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा, समझ रहे हो ना। दोनों का डायरेक्शन एकदम क्या है, अलग अलग, इसका डायरेक्शन एक ऐसे और एक ऐसे है कि नहीं, और दोनों का डायरेक्शन अलग है लेकिन दोनों का वैल्यू एकदम बराबर आएगा, और डायरेक्शन अलग है वैल्यू बराबर होने के कारण ये दोनों आपस में जुटेंगे तो वो क्या हो जाएंगे, जीरो बन जाएंगे।
ज़ीरो।
फिर वही चार्ज, फिर वही चार्ज, ये प्लस क्यू चार्ज इस पे ऐसे फोर्स लगाएगा और ये चार्ज इस पे ऐसे फोर्स लगाएगा, तो ये भी दोनों वैल्यू आपस में बराबर है और एक दूसरे के विपरीत है, तो वो भी जीरो, और इस पे नो नेट फोर्स क्या हो जाएगा, जीरो। तो इस प्रकार से, लेकिन सेम चार्ज के लिए ये ध्यान रखना है, यहाँ भी प्लस क्यू, यहाँ भी प्लस क्यू, यहाँ भी प्लस क्यू और यहाँ भी, अगर एक जगह पे भी वैल्यू बदल देता है, अगर यहाँ पे क्या कर दे, तब नेट फोर्स यहाँ पे जीरो कभी नहीं होगा, ये ध्यान रखना है।
माइनस।
नेट फोर्स जीरो तभी होगा जब चारों कॉर्नर पे सेम चार्ज हो। वैसे ही ट्रायंगल में भी हो सकता है, जैसे मान लो ऐसे ट्रायंगल दे दिया सवाल में, ट्रायंगल पे यहाँ पे एक माइनस क्यू चार्ज है, यहाँ भी माइनस क्यू चार्ज है, यहाँ भी माइनस क्यू चार्ज है, सेंटर पे एक दे दिया चार्ज प्लस क्यू, पूछ रहा है कि इस प्लस क्यू पे लगने वाला नेट फोर्स क्या है, बताओ बाबू क्या होगा, बोलो जीरो।
सेंटर पे जब भी पूछे जीरो और बाहर सेम चार्ज हो तो नेट फोर्स जीरो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आपके मन में सवाल ये आना चाहिए कि सर अगर यहाँ पे माइनस क्यू चार्ज आ गया तब तो नेट फोर्स जीरो नहीं होगा, तो क्या होगा ये निकाल के दिखाइए। तो चलिए निकालते हैं। निकालते हम ये हैं कि अगर यहाँ भी प्लस क्यू चार्ज रहे तब न नेट फोर्स क्या होगा, जीरो होगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे कौन सा चार्ज दे दें, माइनस चार्ज दे दें, तब नेट फोर्स क्या होगा उसको निकालिए। चलिए निकालते हैं, ध्यान से समझिए। देखिए यहाँ पे सेंटर पे हमारा जो चार्ज था वो प्लस क्यू चार्ज था, है ना। कौन सा चार्ज था, प्लस क्यू। यहाँ पे आप ये चीज़ देखिए कि ये प्लस क्यू इस पे एक ऐसे फोर्स लगाएगा और ये प्लस क्यू इस पे एक ऐसे फोर्स लगाएगा, और दोनों फोर्स का वैल्यू एकदम इक्वल होगा और दोनों विपरीत डायरेक्शन में है तो वो फोर्स तो जीरो हो गया, हो गया जीरो। अब देखो ये प्लस क्यू चार्ज जो है इस प्लस क्यू के फोर्स ऐसे लगाएगा, एक फोर्स लगेगा यहाँ पे, एक फोर्स लगेगा, है ना, जो ये लगाएगा, है ना। और ये जो माइनस क्यू है और ये प्लस क्यू है तो ये भी इसको आकर्षित करेगा, क्योंकि प्लस माइनस आकर्षण होता है, तो इस पे भी एक फोर्स लगेगा ऐसे, यानी यहाँ पे इसी डायरेक्शन में दो फोर्स लग रहा है, है ना। एक फोर्स लगेगा इस ए पॉइंट पे जो चार्ज रखा हुआ है उसके कारण, और दूसरा फोर्स लगेगा जो इस सी पॉइंट पे चार्ज रखा है उसके कारण। दोनों का वैल्यू निकाल लेते हैं, पहले एफ ए निकाल लेते हैं और एफ सी निकाल लेते हैं, ठीक है। एफ ए निकालने के लिए फॉर्मूला क्या पता है, के क्यू, यानी जो पहला चार्ज है वो, जो दूसरा चार्ज है वो क्यू बटा आर स्क्वायर। आर निकालना पड़ेगा, यहाँ पे डिस्टेंस क्या लिए थे हम, ए लिए थे ना, और टोटल डिस्टेंस हमारा क्या था, ए अंडर रूट दो, क्योंकि डायगोनल था वो, भूल गए लोग, याद आ रहा है। लेकिन जब इसका हम आधा कर देंगे, दो से भाग दे देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ए अंडर रूट दो बटा दो, यही होगा ना। इसको और तोड़ दे अगर हम, रूट दो को हम ये भी लिख सकते हैं, रूट दो इंटू रूट दो, इससे ये कट गया तो ए बाई रूट दो, यानी डिस्टेंस जो होगा यहाँ से यहाँ का वो क्या होगा, ए अंडर रूट दो। आर का वैल्यू क्या होगा, ए अंडर रूट, तो यहाँ भी हम लिख सकते हैं ए अंडर रूट दो का स्क्वायर, यही डिस्टेंस होगा। इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर लेते हैं, आर यहाँ पे लिख देते हैं ए बाई अंडर रूट दो होगा। चलो तो के Q Q upon A by under root दो का स्क्वायर करेंगे तो ये ए स्क्वायर, ये रूट दो का स्क्वायर दो और दो ऊपर चला जाएगा क्योंकि फ्रैक्शन में है। ये हो गया एफ ए के कारण लगने वाला बल कौन से चार्ज पे, प्लस क्यू चार्ज पे। एक निकालते हैं एफ सी के कारण लगने वाला फोर्स, वो पता है किसके बराबर होगा, के पहला चार्ज है यहाँ पे क्यू और दूसरा चार्ज है क्यू। सवाल में कभी भी सिंबल नहीं लिखा जाता है, ठीक है। आप सोचिएगा सर यहाँ पे माइनस सिंबल है तो यहाँ पे माइनस डालिए, नहीं, उसको नहीं लिखना है। दूरी वही होगा ए बाई अंडर रूट दो का स्क्वायर, ये भी किसके बराबर हो जाएगा, टू क्यू क्यू बटा ए स्क्वायर। नेट फोर्स क्या होगा बाबू, नेट फोर्स क्या होगा, इन दोनों फोर्सों को आपस में क्या करेंगे, जोड़ देंगे, यानी F A plus F C, ठीक है। तो क्या बनेगा, टू के क्यू क्यू बटा ए स्क्वायर प्लस फिर वही टू के क्यू इंटू क्यू बटा ए स्क्वायर। एलसीएम वही ए स्क्वायर, दो और दो क्या हो जाएगा, फोर के क्यू क्यू बटा ए, ये हमारा आंसर हो जाएगा। सब बच्चों वाला सवाल है, नोट कीजिए इसको। ये सब सवाल को क्या समझ रहे हैं हम लोग, सुना चलिए हो गया नोट, इरेज करते हैं इसको।
ना सुनाई।
लेक्चर थोड़ा सा लंबा हो सकता है, टाइम देख लीजिए कितना हो गया, 28 मिनट्स का लेक्चर हो गया है, 40 मिनट का लेक्चर बनेगा इसमें। और दूसरे टाइप का numerical अब हम निकलते हैं। ये Polygon_Type का numerical बस इतना ही पूछेगा बोर्ड लेवल में, ठीक है। चलिए बैठ जाइए आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है, बैठिए यहाँ पे और आराम से समझिए। चलिए ध्यान से समझिए, दूसरे टाइप का जो numerical है वो कैसे देता है, पूछता है ये चीज दूसरे टाइप का numerical कैसे देता है एग्जाम में। इक्विलिब्रियम numerical, साम्य अवस्था का प्रश्न होता है, साम्यावस्था प्रश्न। कहने का मतलब ये है कि कभी-कभी एग्जाम में दे देता है कि एक यहाँ पे हम कौन सा चार्ज ले लिए हैं, प्लस क्यू चार्ज, दूसरा चार्ज यहाँ पे है plus two Q, small Q ले लेते हैं, और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस, डिस्टेंस क्या ले लेते हैं हम लोग, आर। एक तीसरे चार्ज को लेके आइए और इसी लाइनिंग पे ऐसे जगह पे रखिए कि इन दोनों का फोर्स क्या हो जाए, नेट फोर्स।
नेट फोर्स क्या हो जाए, जीरो हो जाए। ये सवाल है, समझ रहे ना। जैसे कोई ऐसा फोर्स लेके आइए जिस फोर्स, कोई ऐसा चार्ज लेके आइए जिस चार्ज को अगर इसी लाइन पे हम रख दें तो इसके कारण उस चार्ज पे फोर्स लगेगा और इसके कारण भी उस चार्ज पे फोर्स लगेगा। जैसे देखो यहाँ पे प्लस क्यू चार्ज है, एक प्लस क्यू चार्ज अगर मान लो यहाँ लेके आते हैं, इसी लाइनिंग पे यहाँ पे रख देते हैं प्लस क्यू चार्ज, तो ये दोनों प्लस है तो इस पे एक फोर्स लगाएगा, कौन सा फोर्स होगा, प्रतिकर्षण बल होगा, यही होगा ना, ये इसको प्रतिकर्षित करेगा और ये प्लस चार्ज है, ये भी प्लस चार्ज है, तो ये चार्ज भी इसको क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा, और दोनों का लगाने वाला जो फोर्स होगा वो सेम डायरेक्शन में होगा। किस डायरेक्शन में? अब बताओ अगर सेम डायरेक्शन में लग, अगर फोर्स लग रहा हो तो वो फोर्स कभी जीरो हो सकता है? हो ही नहीं सकता, क्योंकि वो दोनों फोर्स जुटेगा और जुटेगा तो ज़्यादा होगा। फोर्स जीरो होने का मतलब कि दोनों फोर्स का डायरेक्शन क्या होना चाहिए, एक दूसरे के विपरीत होना चाहिए, कहीं ना कहीं ये होना चाहिए। ये समझ में आना चाहिए आपके दिमाग में कि फोर्स जीरो तभी हो सकता है जब इन दोनों चार्जों के कारण जो लगने वाला बल का डायरेक्शन हो एक दूसरे के क्या हो, विपरीत हो। तो कहीं ना कहीं हम चार्ज को यहाँ पे अगर रख रहे हैं तो इन दोनों का डायरेक्शन सेम हो रहा है, यानी यहाँ पे हम चार्ज को रख ही नहीं सकते हैं, चार्ज का पोजीशन बदलना पड़ेगा। बदल के अगर हम इस साइड लेके आते हैं तब भी वही कहानी, तब भी वही कहानी, ये फोर्स इधर इधर बल लगाएगा ये चार्ज, और ये चार्ज भी इधर ही बल लगाएगा, दोनों का सेम डायरेक्शन, तब भी नेट फोर्स जीरो नहीं हो सकता है। तो यानी अब दूसरा उपाय क्या बचा, लास्ट उपाय, अब चार्ज को कहाँ रखना पड़ेगा हमको, बोलो, बीच में, इन दोनों के ऊपर रख ही नहीं सकते, ऊपर कैसे रखोगे, हम बोल रहे हैं इसी लाइनिंग ज्वाइनिंग पे रखना है, ऊपर कहाँ, ऊपर ये लाइन थोड़ी है यहाँ पे, तो इस जगह पे हम रख लेते हैं प्लस क्यू चार्ज, और ये प्लस क्यू चार्ज इस पे एक ऐसे फोर्स लगाएगा, या इसको ऐसे कर दो, इधर प्रतिकर्षित करेगा, है ना, और ये फोर्स इसको ऐसे प्रतिकर्षित करेगा, और दोनों का डायरेक्शन अपोजिट हो गया। हो सकता है नेट फोर्स हमारा जीरो आ जाए। कोई दिक्कत यहाँ तक? इस पॉइंट का नाम दे देते हैं हम लोग पी, पी से। अब देखो इस पॉइंट पे, पी पॉइंट पे अगर इस चार्ज के कारण लगने वाला अगर हम फोर्स निकालें, ये जो टोटल डिस्टेंस है वो हमारा क्या है, आर ही तो है, क्या है, लेकिन यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है, समझ रहे हो ना।
लेकिन हमको ये नहीं पता है यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या है। इसको हम क्या मान लेते हैं, एक्स। क्या मान लें, एक्स। तो ये हो जाएगा हमारा आर माइनस एक्स, यही होगा। चलो, तो यहाँ पे अगर हम फोर्स निकालें इस चार्ज के कारण, इस चार्ज पे लगने वाला फोर्स, तो वो फोर्स हो जाएगा हमारा, वो फोर्स होगा हमारा, अ, के इंटू क्यू क्यू बटा आर स्क्वायर, और आर के जगह पे क्या हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर। दूसरा अगर इस चार्ज के कारण लगने वाला फोर्स निकालें तो वो हो जाएगा के, अ, टू क्यू इंटू क्यू बटा आर माइनस एक्स का स्क्वायर, यही होगा। तो हमको पता है कि नेट फोर्स हमको क्या चाहिए, जीरो चाहिए। और नेट फोर्स जब जीरो होगा कब, जब ये दोनों आपस में बराबर होंगे तभी ना। तो बराबर हैं तो इन दोनों को आपस में हम बराबर कर देते हैं। ये पहले चार्ज के कारण लगने वाला फोर्स है, ये दूसरे चार्ज के कारण लगने वाला फोर्स है, ठीक है। तो यहाँ पे हम कर देते हैं एफ वन बराबर होना चाहिए किसको, एफ टू के। एफ वन का वैल्यू हमको पता है के क्यू क्यू बटा एक्स का स्क्वायर। एफ टू का वैल्यू पता है, दो को अब आगे कर लेते हैं, टू के क्यू क्यू बटा आर माइनस एक्स का स्क्वायर। समझ में आ रहा है ना। अब देखो ये के से के कट गया, क्यू से क्यू, कैपिटल क्यू से कैपिटल क्यू कट गया, इधर क्या बच गया, वन बाई एक्स का स्क्वायर।
कट गया।
इधर ऊपर क्या बचा, टू, नीचे क्या बचा, आर माइनस एक्स का स्क्वायर, ये ना बच रहा है, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको आगे सॉल्व करते हैं। दो में एक्स से गुणा हो जाएगा two x square, R minus x का इससे गुणा होगा तो आर माइनस एक्स का स्क्वायर, ये ना होगा जी। और
ये खुद अपने से पीछे
आगे इसको अब क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। एक काम करते हैं हम लोग, हमको क्या निकालना है, एक्स का वैल्यू निकालना था ना, किस पॉइंट पे चार्ज रखना है, कैसे निकालेगा आप? अगर एक्स स्क्वायर को उधर कर लेते हैं, इधर क्या बचेगा, टू, इधर हो जाएगा आर माइनस एक्स बटा में एक्स का स्क्वायर, क्योंकि दोनों के ऊपर स्क्वायर है तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं, लिख सकते हैं।
स्क्वायर इधर आ गया तो अंडर रूट दो, अंडर रूट दो, इधर बच गया आर बाई एक्स, इधर बच गया एक्स बाई एक्स, कट जाएगा माइनस में एक, ये नहीं होगा जी, माइनस एक इधर आ गया तो प्लस एक, इधर क्या बचा आर बाई, समझ में आ रहा है ना ये चीज़। हमको निकालना क्या था, एक्स का वैल्यू, तो एक्स को इधर कर लीजिए और रूट टू प्लस वन को इधर कर लीजिए, आंसर होगा। आर का वैल्यू तो दिया नहीं है ना इसमें, अरे आर का वैल्यू कुछ होगा, सवाल जब देगा तो देगा कि भाई दस सेंटीमीटर है या बीस सेंटीमीटर है, है ना जी, तो उसको वैल्यू हम यहाँ पे लाके रख देंगे, हमारा एक्स का वैल्यू निकल जाएगा। यानी इतना दूरी पर हम, इतना दूरी पे जब प्लस क्यू चार्ज को रखेंगे तो इन दोनों का नेट फोर्स क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ठीक है, तब बच्चों वाला सवाल नोट कीजिए इसको जल्दी से,
हो गया।
हो गया बड़ा। अच्छा, ऐसे भी हो सकता है कि आपके दिमाग में ये भी आना चाहिए कि सर प्लस क्यू चार्ज क्यों लिए, माइनस चार्ज भी तो ले सकते थे, और माइनस चार्ज भी तो ले सकते हो ना। माइनस चार्ज लोगे तब भी वो बीच में ही रहेगा, इधर नहीं। क्यों नहीं? देखो अगर माइनस चार्ज लोगे, अगर यहाँ पे रखोगे तो ये माइनस चार्ज प्लस चार्ज, ये प्लस चार्ज इसको प्रतिकर्षित करेगा और ये भी प्लस चार्ज है, ये भी इसको क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा, दोनों का डायरेक्शन सेम हो गया, हो ही नहीं सकता नेट फोर्स जीरो। इधर भी लोगे तब भी वही पोजीशन, तब माइनस क्यू भी लोगे तब भी उसको बीच में ही रखना पड़ेगा, तो माइनस प्लस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर सेम आने वाला है। ठीक है, चलिए एक और इस पे numerical करते हैं, उसके बाद क्लास को ओवर करते हैं। छोटा सा numerical करेंगे, बहुत बढ़िया सवाल है ये। आपके ए बी सी बुक का जो प्रकाशन है फिजिक्स का, उसका 18 नंबर क्वेश्चन है। अब हमको भी ध्यान नहीं आ रहा है कितना नंबर है, लेकिन क्वेश्चन है। चलो दो चार्ज ले लेते हैं हम लोग, ठीक है ना, दो चार्ज। एक चार्ज कह रहा है कि पहला चार्ज है वन माइक्रोकुलाम, इसमें कुछ नया चीज़ आपको सीखने को मिलेगा, ध्यान समझिए। पहला चार्ज है वन माइक्रोकुलाम और दूसरा चार्ज है minus zero point two five microcoulomb. दो चार्ज ले लिए हैं। इन दोनों चार्जों के बीच का डिस्टेंस है zero point four zero metre. कितना है बीच का डिस्टेंस?
फोर जीरो, है ना। तो कह रहा है कि इन दोनों चार्जों को मिलाने वाली जो लाइन है, यहाँ, यहाँ पे मान लेते हैं पहला चार्ज है, यहाँ मान लेते हैं दूसरा चार्ज, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस zero point four zero metre, ठीक है। तो इनके बीच ये जो लाइनिंग मिला रहा है, ये लाइन जो मिलाने वाली रेखा है, उस रेखा पे कितने दूरी पे कोई तीसरा आवेश रख दें कि उस आवेश पे लगने वाला नेट फोर्स क्या हो जाए, जीरो हो जाए। क्या हो जाए, जीरो। कितना दूरी पर, ठीक है। जैसे अभी इसके पीछे हम लोग एक्स का वैल्यू निकाले थे ना, वैसे ही। तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो प्लस, अ, क्यू वन चार्ज है वो किसमें है, क्यू टू चार्ज देख लीजिए यहाँ पे क्यू टू चार्ज माइनस में zero point two five micro. अच्छा माइक्रो का मतलब ये भी समझ लीजिए, वन का वन, माइक्रो का वैल्यू होता है दस के पावर माइनस छः कुलम। तो जहाँ जहाँ माइक्रो है वहाँ वहाँ हम लिखेंगे दस के पावर माइनस छः, ये माइनस में जीरो पॉइंट टू फाइव, यहाँ भी माइक्रो है तो यहाँ भी दस के पावर माइनस छः कुलम। डिस्टेंस मीटर में है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे बीच में कोई चार्ज ले लेते हैं, कोई भी चार्ज हो, डिस्टेंस हमको निकालना है कि कितने दूरी पर इन दोनों से किसी चार्ज को हम रखें कि नेट फोर्स हमारा क्या हो जाए, जीरो। अब ध्यान से समझो कि अगर हम यहाँ पे कोई प्लस चार्ज लेते हैं, कौन सा चार्ज, प्लस चार्ज, तो हमको पता है कि ये प्लस चार्ज इसको ऐसे प्रतिकर्षित करेगा और ये माइनस चार्ज है तो ये भी इसको अपनी ओर खींचेगा। दोनों का डायरेक्शन क्या हो सकता है, नेट फोर्स जीरो हो सकता है कि नहीं, नहीं हो सकता है। यानी इस चार्ज को हम यहाँ पे रख ही नहीं सकते हैं। वही प्रक्रिया होगी, अगर माइनस भी रखोगे तब भी वही चीज़ होगा। जैसे चलो माइनस क्यों चार्ज रख लो, ये देखो तो यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस, इसको क्या करेगा, प्रतिकर्षित करेगा, और ये प्लस ये माइनस इसको आकर्षित करेगा, दोनों सेम डायरेक्शन में। यानी कहने का मतलब ये कि ये चार्ज इन दोनों के बीच में हो ही नहीं सकता। हो सकता है क्या? नहीं, यानी कहीं ना कहीं वो बाहर होगा। अब बाहर या तो तुम इसको इधर रखो या इधर रखो, कहीं भी रखो, तो हम इधर ही ले लेते हैं, इस पॉइंट पे इधर एक कोई पॉइंट ले लेते हैं और यहाँ पे हम ले लेते हैं कौन सा चार्ज, प्लस क्यू चार्ज। तो जब इधर भी प्लस इधर भी प्लस, इधर एक फोर्स लगेगा जो इसको प्रतिकर्षित करेगा, इसका नाम दे देते हैं हम एफ वन, चूँकि क्यू वन के कारण लगने वाला फोर्स है। और ये माइनस ये प्लस, यानी ये प्लस दूसरा चार्ज इसको आकर्षित करेगा, इसका नाम दे देते हैं हम लोग एफ टू, आकर्षित करेगा। चलो हमको यही डिस्टेंस निकालना है, ठीक है ना बाबू, कि दूसरे पॉइंट से इसका डिस्टेंस क्या है और पहले पॉइंट से यानी पहले चार्ज से इसका डिस्टेंस क्या है। चलो हमको नेट फोर्स पता है, नेट फोर्स क्या होने वाला है, जीरो। क्या होगा, तो यानी जो एफ वन होगा वो किसके बराबर होगा, एफ टू के, किसके बराबर, एफ टू के। आपको ये क्या है सर बच्चों वाला सवाल, ध्यान समझो। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या ले लेते हैं हम लोग, आर ले लेते हैं। अगर जब बल निकालेंगे, चलो इसके कारण, पहले आवेश के कारण इस चार्ज पे लगने वाला बल किसके बराबर होगा, के, पहला चार्ज हमारा क्यू वन, दूसरा चार्ज है प्लस क्यू। अरे इस पे लगने वाला फोर्स थोड़ी निकालना है, इस पे लगने वाला फोर्स निकालना है ना। तो पहला चार्ज ये, दूसरा चार्ज ये, प्लस क्यू, और बट्टा में आर स्क्वायर, आर दूरी है तो दूरी देख रहे हैं यहाँ पे क्या है, जीरो पॉइंट फोर जीरो और ये प्लस में आर, यानी जीरो पॉइंट फोर प्लस में आर का ये हुआ ना टोटल डिस्टेंस। और ये जीरो पॉइंट फोर जीरो तो यहीं तक है ना, और इसका डिस्टेंस आर है, दोनों को जोड़ देंगे पूरा डिस्टेंस हो गया। अब एफ टू जो है वो दूसरे चार्ज कारण लगने वाला फोर्स है, वो क्या हो जाएगा कि चार्ज क्या है क्यू टू प्लस माइनस में लिखा जाएगा, और दूसरा चार्ज क्या है क्यू बटा डिस्टेंस क्या है आर का स्क्वायर। समझ में आ रहा है इतना? चलो ये के से के, बड़ा क्यू से बड़ा क्यू कट गया, क्यू वन क्यू टू नहीं कटेगा, क्यू वन पे अलग चार्ज है, क्यू टू पे अलग चार्ज है। चलो थोड़ा सा एक लाइन और इसको हल करते हैं। क्यू वन के जगह पे लिख लेंगे एक माइक्रो, ठीक है, कितना माइक्रो, एक माइक्रो। ये हो जाएगा zero point four plus R का स्क्वायर। क्यू टू के जगह पे लिखेंगे जीरो दशमलव दो पाँच माइक्रो बटा में आर का, ये माइक्रो से माइक्रो कट गया, क्या बच गया इधर, इधर तो वन बचा, आर स्क्वायर में क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं वन से तो आर स्क्वायर, इधर क्रॉस करेंगे तो ये हो जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव से गुणा हो जाएगा किससे, zero point four plus R का, कोई दिक्कत, इधर है जीरो पॉइंट टू फाइव, ये गुणा में है, बराबर के इधर आएगा तो डिवाइड में, तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर और ये डिवाइड में आ गया zero point four plus R का स्क्वायर, इधर क्या बच गया zero point two five, point हटाएंगे तो यहाँ पे हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। अच्छा यहाँ भी स्क्वायर है, यहाँ भी है स्क्वायर, तो इसको एक साथ कंबाइन करके और पूरा का स्क्वायर ऐसे भी तो लिख सकते हैं, इसको नहीं लिख सकते हैं, इज इक्वल टू इधर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड। अब स्क्वायर को उधर भेज देंगे, इधर हो जाएगा R by zero point four plus में आर। इधर जब इसका वर्गमूल निकालोगे तो पच्चीस का वर्गमूल पाँच, सौ का वर्गमूल काट भी लो इसको, क्या हो जाएगा वन बाई क्रॉस मल्टीप्लाई करो, टू में आर से गुणा होगा टू आर, और वन में इससे गुणा होगा zero point four plus R, R plus में इधर आ गया तो माइनस में, इधर क्या बचा zero point four, two R में से एक आर घट गया, क्या बचा जीरो पॉइंट फोर, फोर के बाद जीरो भी लगा सकते हैं मीटर, क्या आया वही डिस्टेंस आया। यानी जितना डिस्टेंस इन दोनों चार्ज का था, दोनों चार्ज के बीच का डिस्टेंस कितना था जीरो पॉइंट, उतना ही डिस्टेंस पे हम अगला चार्ज रखेंगे, है ना, किसी भी तरफ, या तो इधर रखो या इधर, तो नेट फोर्स जो होगा वो हमारा क्या हो जाएगा बाबू, जीरो हो जाएगा। यही है बच्चों वाला सवाल। चलिए नोट कीजिए,
हो गया।
हो गया। आज के लिए इतना ही। कल हम लोग एकदम बेहतरीन टॉपिक लेके आएंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड। कौन सा टॉपिक होगा?
Electric field.
इलेक्-, इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इसलिए कल का लेक्चर एकदम जरूरी है, उसको एकदम देखना है आप लोगों को, ठीक है। चलिए, बेस्ट ऑफ लक।